बिसमेल रख्मान रहीम, असलाम लेकम, वेलकम टो मैं चैनल, कैसे आप सब, उमीद करते हूं के सब खेरिये से होंगे, आज आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ, इंस्टेंट रेसिपी, जो कहा है सुईट डिश की, बहुत ही कम इंग्डिडिन्ट के साथ, सिंपल इजी सब नेया ह бог, तो इस रेसिपी को बैनाने के लिए मैंने एक लीटर लिया है जो के फुल फट् प्रीम मिल्क डूद है, डूद को मैंने उबालने के लिए रह दिया है एक खुले वैसल के अंदर तो दूद को बॉile करने के लिए रख दिया है मैंने और पहले दूद को हमने बॉile करना है simply और फिर हमने इसको high flame पर reduce करना है दूद मैंने एक लिटर लिया है हमने इसको इतना गाड़ा करना है कि ये तक्रीबन आदल लिटर से भी कम रह जाए तो flame को high रखेंगे और लगातार चलाते हुए हम इस दूद को reduce कर लेंगे अब ये दूद हमारा आदर लीटर से भी थोड़ा सा कम रहे गया है इस stage पे अब हम इसमें शामिल करेंगे पनीर तो ये cottage cheese मैंने बनाया था homemade जिसकी रेशिपी आने वाली वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर कर दूँगी और इसको मैंने हातों से चूरा कर लिया है देखें क्रम सा बना लिया है तो इसको डाल देते हम इस गरम दूद के अंदर अब तो ये जो पनीर क ये है एक पाव और ये मैंने घुममेट बनाया था दो इंग्रिजिएंट के साथ जो के आप घर में बना के महफूज भी कर सकते हैं तो वीडियो बहुत जादा लंबी नहीं हो जाए मैंने इस रेसिपी के साथ इसको इसको इंकलूड नहीं किया है तो ये आने वाली रेसि कि मैंने डाला है हाफ टी स्पून इसको डाल के अची तरीके से मिक्स कर लेंगे हम और इसमें आपको दिख रहा है कि अभी काफी बड़े-बड़े ग्रैन्यूल्स हैं तो इसको हम हैं मैश कर लेंगे ताकि थोड़ा बारिक दाना मन सके अब इन दोनु चीजों को हलका सा म तो यह चीजों में डाल दी है इसको डाल के मिक्सर लेंगे अची तरीके से और जीनी डालने के बाद आपको लगेगा कि इसमें थोड़ा सा पानी रिलीज होने लगा है थोड़ा सा लिक्विट टेक्चर हो रहा है इसका तो आपने फ्लेम को ब्हुकुल हलका रखना है और इसी फ्लेम पे आपने इसको कोग करना है लगातार चलाते हुए और हलका हलका सास तरह से आपको मैच भी करते जाना है इसको अब दूसरी तरफ मैंने यहां पर तीन टेबली स्पून दूज़ ले लिया है जिसके अदर वन टेबली स्पून मैंने काँफ्लोर डाल दिया था यह ड़ी पटे मैंञाए और मिक्सर लेगे तो इसको लगातार हम चलाते जाएंगे और मिक्सर करना झाए तो बहुत ही себ़ इसलिए में कौन फ्लोर का समाल किया है तो यह देखें स्लैटली थिक हो गया है इसे स्टेच पे चूले किया बंद कर देंगे इसको साइट में कर देंगे नेक्स स्टेप की तरह आ जाते हैं अब मैंने यहां पे 7 इंच का मोल ले लिया है जिसको हम ग्रीस करेंगे बटर या यहां पर गी के साथ तो मैं यहां पे घी का समाल कर रही हूं चारो तरह हम इसको अच्छी तरीके से अपलाई कर देंगे ताके जब हम इसको काट के निकाले तो यह इजी से निगल सके तो इस तयार के मिक्सर को डाल देंगे हम इसके अंदर अब इसको डाल के इसको डाल के तो यहां पर मैंने इसको इमली स्प्रेड आउट कर दिया है अब हम इसको डालेंगे थोड़े से कटे वेपिस्ते और इसको हम रग देंगे थोड़ा सैट होने के लिए तो क्यूंकि यह एक इंस्टन रेसिपी है पहले तो हम इसको रूम टाइम प्रेचर पर ठंडा कर कट और बहुत ही सिंपल आपशेपी है कुछ ही है कलागन इस्टायल में लेकिन इक अलागन की रेसिपी नहीं है तो जरूर ट्राइ किजिए मिडी स्ट्राइप को अगर आप चाता है कुछ इंस्टन सा कूईपसा बनाना तो मिली आप इस प्रेसिपी को ज़रूर और कर दीज़ेगा एक कॉमेंट और अगर आप कोई रिक्वेस्ट करना जाते हैं रेसिपी के लिए तो आम उसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कॉमेंट सेक्षन में तो फिर मुलाकात हुदी नेक्स रेसिपी वीडियो में जब तक लिए टेक केर अलाहाफेज